Hello and welcome to KG Club Education. आज हम लोग BHIC 101 को देख रहे हैं, उसके ये यूनिट थ्री को। यूनिट टू हम लोगों ने देख लिया, जिसमें हम लोगों ने पैलियोलिथिक और मेसोलिथिक टूल कल्चर को पढ़ा। आज हम लोग Hunting Gathering Society पढ़ेंगे, किसका? तो पैलियोलिथिक और मेसोलिथिक का ही। इसके बाद नियोलिथिक आएगा, क्योंकि सके ये जो थर्ड यूनिट है इसमें पैलियोलिथिक और मेसोलिथिक की सोसाइटी को दिखाया गया है। हालांकि सोसाइटी कैसा था आप लोग खुद लिख सकते हो, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो इसमें हम लोग हम लोग एक्सट्रैक्ट करके पढ़ लेते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हम लोग आज जो पढ़ेंगे, हम लोग का आज का जो टॉपिक होगा वो टॉपिक होगा Palaeolithic Palaeolithic life way Palaeolithic life way and settlement pattern and settlement pattern. ये हम लोग आज पढ़ेंगे Palaeolithic life way and settlement pattern. इसमें क्या-क्या पढ़ने के लिए है, हम लोग अब इसको स्टार्ट से जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट है उसे शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो हम लोग जान रहे हैं, सबसे पहली बात कि हम लोग जान रहे हैं कि पैलियोलिथिक सोसाइटी कैसी थी, किस एरा में थी। तो ये थी प्लीस्टोसीन एरा में। प्लीस्टोसीन एरा कैसा था? तो वो था ग्लेशियल पीरियड, क्योंकि ग्लेशियल पीरियड में काफ़ी ठंड थी। लेकिन जब लोगों का विकास होता है, जब लोग विकसित करते हैं, तो वो प्लीस्टोसीन एरिया का लास्ट टाइम था, ठीक है। तो पैलियोलिथिक कल्चर जो है वो प्लीस्टोसीन पीरियड के लास्ट टाइम में दिखता है, और जब मेसोलिथिक कल्चर में हम लोग आते हैं तो वो होलोसीन स्टार्ट हो जाता है। तो प्लीस्टोसीन के लास्ट टाइम में क्या हो रहा था, तो मानिए अगर ये अर्थ है, अर्थ पूरा ग्लेशियर से भरा हुआ था, लेकिन बीच वाले एरिया कुछ इतनी दूर अगर हम लोग ले लें, इतनी दूर अगर हम लोग ले लें, तो ये सारे एरिया में गर्मी आना शुरू हो गया था, भारी बारिश आनी शुरू हो गई थी। जैसे इस एरिया में, इस एरिया में कुछ रीजन है, जैसे हम लोग यूरोप अगर ले लें तो इस वक्त यूरोप में गर्मी आनी शुरू हो गई, ये वार्म होना शुरू हो गया, जिसे हम लोग इंटरग्लेशियल टर्म देते हैं, इंटरग्लेशियल ग्लेशियर पीरियड, जब ठंडी से गर्मी की ओर सीजन बढ़ती है। उसके बाद इस बीच वाले ट्रॉपिकल एरिया में हमें मिल जाता है अफ्रीका, अफ्रीका और एशिया के कुछ पार्ट, एशिया के कुछ पार्ट। यूरोप कहाँ था? तो टेम्परेट एरिया में था, ठीक। और अफ्रीका और एशिया ट्रॉपिकल एरिया में आ जाता है। और यहाँ पे क्योंकि ट्रॉपिकल एरिया में है तो अभी भी हम लोग जानते हैं कि ट्रॉपिकल एरिया में बारिश होती है, तो यहाँ पे रेन, वो भी कैसा, तो हैवी रेन शुरू हो गया था, हैवी रेन शुरू हो गया था आपको ट्रॉपिकल एरिया में। तो क्या हुआ, लोग इस एरिया में अब बसना शुरू हो गए, क्योंकि ये बाकी का जो एरिया था ये काफ़ी कोल्ड सीजन था, रीजन था, ये भी कोल्ड था, लेकिन ये सब के तुलना में ये सब के तुलना में ये वाला एरिया जो था ये रहने लायक होना शुरू हो गया था, तो लोग ग-, गर्म जगह पे रहना पसंद करने लगे थे। ठीक, तो लोग कैसे रहते थे? तो ग्रुप में रहते थे। लोग कैसे रहते थे? ग्रुप में रहते थे। ग्रुप स्मॉल था, ग्रुप स्मॉल था मतलब सौ लोग से, अ, सौ, सौ से कम लोग रहते थे एक ग्रुप में। ठीक, ग्रुप किस तरीके का था? तो ग्रुप था हंटर गैदरर, हंटर और गैदरिंग का काम करता था ये लोग। ठीक, उसके बाद टूल्स कैसे यूज़ करते थे? तो ये लोग टूल्स जो हैं वो स्टोन टूल्स ये लोग यूज़ करते थे। टूल पे हमें एक चीज़ दिखता है जिसे हम लोग कहते हैं वियर एंड टीयर। वियर और टीयर मतलब टूल पे हमें डैमेज दिखता है। वो डैमेज किस क्यों था? तो फ्लैश को तो काटा ही जा रहा था, मांस को, इसके साथ साथ लगता है ऐसा कि वुड, लकड़ी को भी ये लोग काटने का काम करते थे, जैसे बैम्बू सब चीज़ को भी ये लोग काटने का काम करते थे, इसलिए इस पे वियर और टीयर ट्रेसेज हमें देखने को मिलता है पैलियोलिथिक कल्चर में। इसके साथ साथ क्योंकि अब जगह जगह पे क्लाइमेट चेंज हो रहा था तो सेटलमेंट अलग अलग जगह पे देखने को मिलता है। ये ध्यान में रखेंगे कि सेटलमेंट जो था, सेटलमेंट जो था ये अब डिफरेंट, डिफरेंट रीजन्स कह देंगे कि डिफरेंट रीजन्स में देखने को मिलता है। एग्जाम्पल के लिए अगर हम लोग देखें कि कहाँ कहाँ मिलता है सेटलमेंट, तो एग्जाम के, एग्जाम्पल के लिए हम लोग देखें तो भीमबेटका, ये सब याद रखेंगे भीमबेटका आपको एमपी में है। ठीक, कुरनूल कहाँ है? तो कुरनूल आपको आंध्रा में है, ये सब याद रखना है। ठीक, हाँ, सांघो वैली, सांघो केव, ये आपको कहाँ पे मिलेगा? तो नॉर्थ वेस्टर्न पाकिस्तान में मिलेगा। उसके बाद आपको ढेर सारे ओपन स्काई शेल्टर भी मिले हैं। ओपन स्काई शेल्टर क्या होता है? खुले में घर बनाकर रहना। हालांकि उसका रिमेन्स तो नहीं मिले क्योंकि उस वक्त खुले में जो भी घर बनेगा वो पूरी तरीके से डिकम्पोज हो गया होगा, तो उसके रिमेन्स नहीं मिले हैं। ठीक, उसके बाद कुछ जो जानने वाली पॉइंट है वो ये कि सेटलमेंट एरिया पे, सेटलमेंट वाले एरिया पे लोग रहते थे, लोग वहाँ पे रहते थे, खाना बनाते थे और टाइम पास करते थे। टाइम पास अब कैसे करते थे? तो टाइम पास करते थे ये लोग रॉक, रॉक पेंटिंग करके, हाँ, जिसको हम लोग रॉक आर्ट कहेंगे, जिसमें हर एक चीज़ होता था, पेंटिंग भी होता था, या स्मॉल स्मॉल रॉक पे या ऑस्ट्रिच के सेल पे ढेर सारी बनावटें होती थी, वो सब करके ये लोग टाइम पास करते थे। एनग्रेविंग का काम करते थे, कुदेरना, है ना, एनग्रेविंग मतलब कुदेरना, मतलब पत्थर पे कुदेर कुदेर के आकृति बनाते थे। तो ये सारे काम ये लोग करते थे। ओवरऑल के हैं, ओवरऑल के हैं तो एक और टर्म जो दिया गया है उसे दिया गया है hand to mouth.
Hand to mouth existence मतलब लोग खाने के पीछे ही रहते थे, मतलब अभी सिर्फ और सिर्फ पेट भरने का काम करते थे, इससे आगे की ये लोग अभी नहीं सोच रहे थे, इसलिए हैंड और mouth, hand to mouth existence उस वक्त का था। ठीक है, एक और चीज़ उस पैलियोलिथिक पीरियड में देखने को मिलता है और वो है आपको hunting, hunting and foraging. Hunting मतलब शिकार करना, फॉरेजिंग मतलब भोजन की तलाश में भटकना, और ये भोजन की तलाश आपको प्लांट सोर्स भी, प्लांट सोर्स होता था। क्या होता था? प्लांट सोर्स होता था। तो हंटिंग भी करते थे, मतलब एनिमल पे भी ये लोग डिपेंड थे और प्लांट पे भी ये लोग डिपेंड थे। एनिमल पे डिपेंड थे तो ये सब का प्रूफ आपको रिवर्स साइड में मिल जाता है, जैसे नर्मदा रिवर है ना, गोदावरी, कृष्णा, ये सब जगह पे एनिमल रिमेन्स मिले हैं, है ना, मैमल्स के जो हैं फॉसिल मिले हैं। प्लांट के बारे में, प्लांट के बारे में डी डी कोसाम्बी कहते हैं। कौन कहते हैं? डी डी कोसाम्बी। ध्यान रहना चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये क्या है, हिस्टोरियन है। डी डी कोसाम्बी कहते हैं कि कि ये इंडिया का जो ट्रॉपिकल रीजन है, इंडिया का जो ट्रॉपिकल रीजन है, यहाँ के लोग, यहाँ के लोग प्लांट पे ज़्यादा डिपेंड थे और प्लांट में भी ये लोग खाते थे फ्रूट, ये लोग खाते थे चेरी ईटीसी। ठीक, तो प्लांट रिमेन हमें इंडिया के ट्रॉपिकल रीजन में देखने को मिलता है और हंटिंग सब हमें बाकी के एरिया में तो देखने को मिलते ही हैं, और प्लांट के कहाँ मिलते हैं वो भी हम लोगों ने देख लिया। चलिए, इसके बाद जो इम्पोर्टेंट टर्म है इस सोसाइटी का, पैलियोलिथिक सोसाइटी का, वो था कि खाना पीना तो हो गया, इसके बाद क्या करते थे लोग, तो उसे हम लोग कहते हैं नॉन यूटिलिटेरियन। क्या कहते हैं? नॉन यूटिलिटेरियन बिहेवियर। बिहेवियर, अच्छे से लिख दो, पेन थोड़ा काम सही से नहीं कर रहा है ना। नॉन यूटिलिटेरियन बिहेवियर। तो नॉन यूटिलिटेरियन बिहेवियर उस वक्त के लोगों का क्या था? तो उस वक्त के लोग क्या करते थे, कुछ कॉग्निटिव वर्क करते थे। क्या करते थे? कुछ कॉग्निटिव वर्क करते थे और कुछ आर्टिस्टिक वर्क भी, आर्टिस्टिक वर्क भी करते थे उसमें। और इसके साथ साथ ऑर्नामेंट है ना, ऑर्नामेंट भी बनाते थे। ऑर्नामेंट किसका? तो ज़्यादातर ऑस्ट्रिच सेल का ऑर्नामेंट बहुत ज़्यादा देखने को मिला है। तो कॉग्निटिव वर्क करते थे, आर्टिस्टिक वर्क करते थे, ऑर्नामेंट बनाते थे। इस सब चीज़ में कुछ कुछ चीज़ जो शामिल हो जाता है वो हम सब जान रहे हैं, जैसे हैंड एक्स बनाना हो गया, क्लीवर्स बनाना हो गया, आ, और भी ढेर सारे काम थे जो ये लोग करते थे। रॉक वाला काम, रॉक आर्ट हो गया, ये सब क्या था तो नॉन यूटिलिटेरियन वर्क था जो कि ये लोग टाइम पास करने के लिए करते थे। और उसके बाद भी अगर टाइम बच गया तो सोते होंगे, है ना, यूँ और बाकी के काम में। चलिए अब एक और इम्पॉर्टेंट टर्म जो पैलियोलिथिक पीरियड के लिए हम लोगों को जानना जरूरी है वो है रॉक आर्ट उस वक्त का कैसा था, उस वक्त का, उस वक्त का रॉक आर्ट कैसा था, रॉक आर्ट उस वक्त का कैसा था, ये हम लोग जान लेते हैं। तो रॉक आर्ट उस वक्त लोग किस चीज़ से किया करते थे, पहले तो इक्विपमेंट जान लेना जरूरी होता है। तो वो लोग काम करते थे आपको स्टोन से, बोन से काम करते थे कलर करने के लिए, है ना, जो भी आर्ट करते होंगे उसके लिए मड का यूज़ करते थे, उसके लिए चारकोल का यूज़ करते थे, उसके साथ साथ शेल का यूज़ करते थे, है ना। शेल जो होता है वो जानवर को जो प्रोटेक्ट करने के लिए रहता है, वो सारी चीज़ें। टीथ का यूज़ करते थे, हॉर्न का यूज़ करते थे, है ना, ये सारे चीज़ का ये लोग यूज़ करते थे। तो ये सारे चीज़ से क्या करते थे, रॉक आर्ट किया करते थे। इसके साथ अगर देखें तो रॉक आर्ट दो तरीके का होता है। रॉक आर्ट क्या चीज़, रॉक आर्ट कितने तरीके का होता है, टू टाइप्स के होते हैं। वो टू टाइप्स कौन-कौन से थे हम लोग अब देखते हैं। चलिए नीचे आ गए। रॉक आर्ट टू टाइप्स के होते हैं, सॉरी होते थे। एक को कहते थे होम आर्ट। बेसिक टर्म ही जानिए, बाकी ढेर टर्म है इसके लिए जानना जरूरी नहीं है। एक को कहते हैं होम आर्ट। होम आर्ट वो हुआ जो मूवेबल होता था, जो क्या होता था, मूवेबल होता था, जो एक जगह से दूसरे जगह ले जाया जा सकता था। इसमें आपको सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो याद रखना है वो ऑस्ट्रिच सेल का यूज करना। ऑस्ट्रिच सेल मूवेबल आर्ट में बहुत ज़्यादा यूज किया गया। 41 साइट्स पे आपको ऑस्ट्रिच सेल देखने को मिला और सबसे ज़्यादा भीमबेटका में देखने को मिला ऑस्ट्रिच सेल। भीमबेटका में, भीमबेटका में कैसे देखने को मिला, तो एक स्कल मिला, उस स्कल में एक हार मिला, उस हार में आपको ऑस्ट्रिच का सेल था, बस इतना जानना था। दूसरा आर्ट, ये पहला आर्ट था जिसको हम लोग क्या कहते हैं, होम आर्ट, ठीक है, इसे क्या कहते हैं, होम आर्ट, जो मूवेबल था। तो ये स्टोन पे भी होता था और ऑस्ट्रिच सेल पे ज़्यादा देखने को मिला, हर एक चीज़ पे होता था। एक होता था केव आर्ट, केव, एक होता था केव आर्ट। केव आर्ट मतलब हो गया, केव आर्ट मतलब हो गया आपको जो फिक्स आर्ट था, ये मूवेबल नहीं था। ये क्या था, ये not movable, not नॉट मूवेबल था, इसे कहीं लेकर नहीं जा सकते थे। तो इसमें आपको क्या आएगा? इसमें आपको आएगा वॉल या फिर सीलिंग का पेंटिंग। वॉल और सीलिंग पेंटिंग हमें इसमें देखने को मिलता है। तो वॉल और सीलिंग पेंटिंग का सबसे अच्छा सबूत आप लोग अब बताइए कि किस जगह देखने को मिलेगा। तो वो एक ही जगह देखने को मिलेगा और वो है भीमबेटका। तो ध्यान में रखिएगा कि वॉल और सीलिंग पेंटिंग सबका सबसे अच्छा प्रूफ कहाँ है, तो भीमबेटका में है। भीमबेटका में हमें क्या मिलता है? सबसे पुरानी पेंटिंग। ठीक है, इससे पहले हमने देखा था मिर्जापुर, मेसोलिथिक में मिर्जापुर, जहां हमें क्या मिलता है? सबसे पुराना शिकार करते हुए पेंटिंग। भीमबेटका में क्या मिलता है हमें? सबसे पुराना पेंटिंग यहाँ हमें देखने को मिलता है। ये जो पेंटिंग होता था जो भीमबेटका में हमें देखने को मिलता है, ये डार्क रेड कलर का होता था। ये किस कलर का होता था? ये होता था, अच्छे से लिख दो रेड में ही, तो ये होता था डार्क रेड कलर का होता था। ठीक, डार्क रेड कलर का पेंटिंग होता था। और पेंटिंग किस चीज़ का हो, किस चीज़ का होता था? तो पेंटिंग यहाँ मिलता है राइनो का, पेंटिंग यहाँ मिलता है बाइसन का, और जो इम्पोर्टेंट फिगर है इसे ध्यान में रखिएगा, ठीक है, वाइल्ड बफेलो का, वाइल्ड बफेलो का, बोर जंगली सुअर का, बी ओ ए आर, ठीक है, अच्छे से लिख देता हूँ मैं, बी ओ ए आर, बोर जंगली सुअर का मिलता है, ठीक है। मैमथ, मैमथ, हाँ, जो अब विलुप्त हो चुका है, मतलब जो अब नहीं मिल रहा है, बहुत विशाल हाथी, ठीक, ये सब का फिगर हमें देखने को मिला है। इसके साथ साथ एक और इम्पोर्टेंट फिगर देखने को मिला है, कैसा, वो मैं आपको बना के दिखा देता हूँ, है ना। ऐसा एक कुछ लकड़ी जैसा स्टिक टाइप का फोटो मिला है, उसमें एक हाथ दिया हुआ है, इस तरीके का फिगर। ये कौन है? तो ये इंसान, वो अपने आप को इस तरीके का दिखाया है। भीमबेटका में ये सारा पेंटिंग दिखता है, rhino, bison, wild buffalo, boar, mammoth और इंसान, इस तरह के डार्क रेड कलर का पेंटिंग। ये याद रखिएगा कि भीमबेटका का पेंटिंग कैसा है, तो डार्क रेड कलर का है, राइनो का पेंटिंग है, बाइसन का पेंटिंग है, वाइल्ड बफेलो, बोर, मैमथ, ये सब का पेंटिंग है। और ह्यूमन इंसान ने अपनी एक स्टिक टाइप, स्टिक टाइप का फोटो बना रखा है। दो और इम्पोर्टेंट प्लेस हैं जो हमें जानना है। सबसे पहले तो एनिमल टिथ कहाँ मिला है, एनिमल टिथ कहाँ मिला है? तो एनिमल टिथ आपको मिला है कहाँ पे? तो कुरनूल में। कहाँ मिला है? कुरनूल में। कुरनूल कहाँ है आप लोगों को पता होगा, आंध्र प्रदेश में कुरनूल है। उसके बाद भीमबेटका में, भीमबेटका में, भीमबेटका ही एक जगह है और उस भीमबेटका में एक केव है, उसका नाम है cave three, cave three F twenty three, ठीक है। ये इम्पोर्टेंट नहीं है लेकिन जानने के लिए है। और यहाँ पे हमें क्या मिला है वो जानना जरूरी है। भीमबेटका में इस जगह पे हमें मिला है twenty five एक सेकेंड, यहाँ पे मिला है हमें, मैं लिख देता हूँ उसके बाद फिर वीडियो लंबा हो जाता है ना ऐसे में, ठीक है। तो वहाँ पे 25 मीटर का टनल मिला है, एक हॉल मिला जिसमें तीन एंट्रेंस थे और सेवन क्यूप्यूल्स मिला है, कप लाइक एक धसा धसना टाइप का होता था, वो 16.8 सेंटीमीटर का गहरा होता था, वो चीज़ यहाँ से मिला है। हाँ, तो इतना ही था सोसाइटी में पढ़ने के लिए। नेक्स्ट हम लोग मेसोलिथिक सोसाइटी को पढ़ेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।